कि आपने जो कोशन पूछा कि आँखों में फंगस का कितना सब आ रहा है और कोरोना से क्या संबन्ध है यह बहुत ही प्रसंगिक प्रश्ण है क्योंकि आज की तारीक में हम देख रहे हैं कि इस तरह के काफी मरीज आ कि आ ओर है जिनको यह तखलीफ हो रही है और यह मरीज के जैपूर में नहीं है रास्तान में नहीं है पूरे भारत में है हम एक चीज़ बहुत बार से समझने पड़ेगी कि कर ना एक महामारी जो है उसमें बेसिकर फोता क्या है कोरृना महामारी में जो सबसे important खराबी आ रही है शरीर में वो यह हो रही है कि बोडी की जो आदमी की अपनी खुद की एक लड़ने की शमता होती है किसी भी organism से जिसे हम immunity या रोग प्रतिरोदक शमता बोलते हैं वो कमजोर हो रही है कोरोना पूरे शरीर को इन्वर कर रहा है खास करके फेवड़ों को इन्वर कर रहा है लेकिन अललग प्रिजेंटेशन आ रहा है किसी को शरीर के किसी और oxygen level बढ़ाते हैं या ब्लड में oxygen ले जाते हैं और वो oxygen शरीर के हर इससे को एक तरह का nutrition देती है खाना पीना देती है हम जो कुछ भी खाते पीते हैं उससे calories बनती है लेकिन शरीर की सनशना में या उसको चलने फिनने में जो main मुख्य बात है वो oxygen है कोरोना पेशेंट्स में oxygen की कमी हो रही है जिसे हम hypoxia बोलते हैं जब भी hypoxia होता है तो जिस जगह में circulation में oxygen की मात्रा कम है उस अंग की काम करने की शमता प्रभावित होती है कमजोर होती है ऐसे समय में क्या होता है जब कभी भी रोग पती रोदक शमता कम हो इम्मुनिटी कमजोर हो शरीर खुद कमजोर अवस्था में हो तो ऐसे infections जिने हम opportunistic infection मतलब अवसरवादी infections होते हैं जिन में सबसे ज़्यादा अवसरवादी तावारे infection फंगल infection होते हैं commonly bacterial infections भी होते हैं फंगल भी होते हैं viral infections भी होते हैं तो जब कभी भी कोई व्यक्ति कमजोर होता है उस पे दूसरे तरह के ऐसी चीजें ऐसे organism जो शरीर में या वातारौन में सामानी रूप से उपस्तित होते हैं वो भी घातक infection बनाने लगते हैं तो सबसे पहली चीज है कि बोली कमजोर हुई है कमजोर होने से जो infection environment में था मैं उसको exactly infection नहीं बोलूँ है जो germs environment में थे वो शरीर में पहुंच कर नुकसान पहुंचाने लग गए हैं और ये एक चिंता का विशह है क्योंकि जो बात हमें समझ में आ रही है कि महामारी अभ काफी कंट्रोल में आ गई है काफी हमें बातें बता लगे हैं कि क्या कैचे जे हमें ध्यान रखना है तो महामारी से बचना संभव हुआ है आम जनता जो अब समझदारी करकर सभी लोग मास्क पहनने लग गए हैं आपस में दूरी रखने लगे हैं सैनिटाइजेशन पर ध अब समस थे वो मजबूत हो जाते हैं जब उनको मुका मिलता है किसी ऐसे शरीर में परवेश करकर परेशानी करने का या बीमारी पेदा करने का कि जो खुद कमजोर है जैसे हम बात करें कि कि किसी लड़ाई में हम अगर जाते हैं तो कुछ कमजोर सेनिक भी दूसरे अच्छा सेनिक है बहादूर सेनिक है उसको अल्रेडी कोई चोट लग चुकी है वो अपने हत्यार काम में नहीं ले पा रहा है या अपने शरीर को पूरे लंग से काम नहीं ले पा रहा है तो कमजोर सेनिक भी एक बहादूर सेनिक को मार सकता है उसी तरह से एक जो नॉमल उसको हम बहादूर सेनिक मानेंगे या अच्छा सेनिक मानेंगे उस पर इस तरह के germs नुकसान कर सकते हैं वो bacterial भी होते हैं, fungal भी होते हैं, viral भी होते हैं अभी जो black fungus जो बहुत commonly चिंता का विशय बना हुआ है उसका मुख्य कारण क्या है, कि ये fungal खुद जब कभी भी शरीर में जाता है और infection करता है, वहाँ पर अपनी growth को बढ़ाने लगता है तो जिस area में ये होता है, उस area खुद की blood supply को ये कमजोर कर देता है या बंद कर देता है, जब कभी भी जिस अंग में गया, वहाँ की blood supply कमजोर होगी तो एक तरह से वो जो अंग है, वो काम करने लायक नहीं रहेगा इस जर्म से लड़ने लायक नहीं रहेगा और वहाँ पर इस जर्म को या इस fungus को बिना किसी तकलीफ के बढ़ने का मुका मिलने लगता है और ये धीरे-धीरे ग्रो करता हुआ, बहुत तेजी से ग्रो करने लगता है जिस भी जगह circulation बंद होता है, जैसा कि आपने देखा होगा कभी-कभी जो खास करके काफ़ी लोग जो बीडी सिगरेट पीते हैं उनके पाओं में गेंगरीन एक कॉमन सी बीमारी है पाओं के गेंगरीन में आप देखाओगा पहले उंगली इनवल होती है या हूटा इनवल होता है, फिर धीरे-धीरे पंजा इनवल होता है फिर और वो शरी में बढ़ता जाता है हमें करना क्या परता है इलाज उसका, उसको हमें कातना परता है उंगली अकेली होगी है तो हम उंगली काते हैं थोड़ा और हो गया तो थोड़ा और बड़ा हिस्सा काते है और जब कभी भी ऐसा करना पड़ता है तो हमें जहां तक गेंगरीन हो चुका है उससे थोड़ा और ज़्यादा बड़ा इससा नुकसान में काटना पड़ता है बचाने के लिए तो इसी तरह से यह बलेक फंगस सबसे कॉमन रूप में जो अभी आ रहा है वो नाक में या मुह में या गले में आ रहा है हो क्या रहा है कि जब कभी भी यह फंगस जैसे हम अभी बात करें कि अगर हम सामानी सांस भी लेते हैं तो ये fungus जो environment में होता है, वो नाक में जाता है, आता है, जाता है, सफाई होती रहती है, साफ होता रहता है, infection नहीं बना पाता है, लेकिन जो व्यक्ति कमजोर हैं, जो लगातार बिस्तर पर हैं, जो एक्टिवटी नहीं कर पा रहे हैं, अपने hygiene को खास करके, जैसे मैं बात कर हैजी कमजोर हो जाती है, ऐसे व्यक्ति जो कहीं एसी जगह पर हैं, जहां पर की कोई भी निर्मान कारी चल रहा है, जहां पर धूल्टी का काम हो रहा है, या जो बागवानी हो रही है, या जहां पर मिटी की उलट फिलीट हो रही है, वहां पर ये fungus ज्यादा कौन होता है, हर व्यक्ति वहां जा रहा हो ऐसा नहीं है लेकिन चुंकि ये काम है जहाँ से फंगस जादा बढ़ता है या जहाँ पर जादा होता है उनके संपर्ट में आने वाला व्यक्ति अपने शरीव पर अपने कपड़ों पर लेकर उस जगह पहुंच सकता है जहां पर एक कमजोर व्यक्ति उसको मिल गया और मैं फिर बताना चाहूँगा कि यह फंगस बहुत जैसे बैक्टिरिया होते हैं यह बहुत लाइट वेट होता है, हवा में तेरता है हम जो सांस लेते हैं उसमें अंदर जाता है, बाहर आता है, ऐसा होता रहता है लेकिन कमजोर रहस्टा में यह वाँ पर जाता है और अपने नमबर को बढ़ाने लगता है, अपनी गूथ करने लगता है और गूथ करने से उस टिशू की डेथ होने से वह काला पढ़ने लगता है इसलिए इसको हम नाम काला फंगस देते हैं यह fungus कोई काले रूप में या काला पार्टिकल नहीं है जो आपको दिखेगा कि काला काला हो गया है लेकिन जिस जगह पे भी इन्फेक्शन करता है उसकी डेथ होने से इसमें काला पाम में लगता है यहां पर मैं यह बताना चाहूँँगा कि जातर व्यक्ति जो चिंता में हैं उनको ध्यान रखना है कि चिंता नहीं रखनी है लेकिन ध्यान रखना है कि यह किसी को भी हो सकता है तो जैसे बताया है कि शमता कमज़र होने का मतलब क्या है सबसे ज़्यादा हमारे यहां पर diabetes एक common बीमारी है जिसमें के immunity कमजोर होती है कभी कभी कुछ लोगों को cancer होता है या cancer की दमाएं ले रहे होते हैं या ऐसी दमाएं जिसे हम steroid होते हैं जो जरूत होने पर प्राण बचाने के काम आती है लेकिन बिना जरूत के पराण को नुकसान पहुचा सकती हैं क्योंकि यह खुद भी immunity को कमजोर करती है अभी जैसे आपने कॉरोना में पूछा तो कॉरोना की बीमारी में जिन लोगों को बोडी की condition में इस्चिरुट की जरूत थी उनको वो जीवन बचाने में काम आई में लेते रहे, साथ में शुगर का ध्यान ने दिया, डाइबिटीज खुद कोरोना में बढ़ जाती है जिन लोगों को डाइबिटीज नहीं थी, उनमें से भी कई लोगों को कोरोना समय में शुगर बढ़ गई है और इस्टूरट लेने से शुगर और बढ़ जाती है या शुगर का कंट्रोल करने के लिए हमें दवाएं बढ़ानी पड़ती है या इंसुलिन लेना पड़ता है तो जो लोग शुगर का कंट्रोल नहीं कर पाए जिन लोगों में शुगर कंट्रोल के बाहर गई उन लोगों में ये infection commonly हो रहा है 100% cases में diabetes बढ़ी हो ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ लेकिन majority patients जिब को कोरोना में के बाद black fungus आया है वो diabetes उसमें बहुत commonly थी और control नहीं थी अभी हम figure wise बात करें तो इंडिया में 100-200 case black fungus के साल में पहले भी आते रहे हैं ऐसा record available है लेकिन अभी suddenly ये 5-7,000 या 8,000 तक भी figure पहुंच गई है जो एक alarming बात है जो एक तकलीव दे बात है मैं यहाँ पर मरीजों को यह बताना चाहता हूँ कि जिस किसी को भी थोड़ा doubt है वो doubt कब होगा क्यों होगा कैसे होगा तो black fungus से पूरे शरीर में कहीं भी infection हो सकता है अभी जो बात करने इसमें सबसे common infection नाक में हो रहा है फिर गले में हो रहा है उसके बाद lungs में हो रहा है लेकिन अगर नाक में या गले में infection होगा तो जो चीजी हम घर रहते भी कर सकते हैं वो मैं यहां बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले नाक में अगर infection होगा तो नाक में या नाक के आसपास सूजन आएगी तो किसी भी वक्ती को अगर एक नाक की तरफ या दोनों तरफ सूजन आ रही है दर्द हो रहा है सांस में दिक्कत आ रही है नाक को साफ करते समय ब्लड आ रहा है या घर पे हम नाक को देखें किसी इस्से में blackening हो रही है या गले में बात करें तो किसी दांत में दर्द हो रहा है दांत के दर्द के पास वाले इस्से में blackening हो रही है सूजन आ रही है चेहरे पे सूजन आ रही है उसके साथ सूजन बढ़ती चली जा रही है headache हो रहा है जो explain नहीं हो रहा है मतलब कि उसको कोई तकलीफ जादा नहीं है लेकिन blood pressure की तकलीफ भी नहीं है बट headache हो रहा है जो सवंज में नहीं आ रहा है सांस में दिकतान लगी उल्टी करने के टाइम फून आने लगा है तो ये common presentation है या कभी भी किसी व्यक्ति की हालत ठीक होने के बाद बिना किसी कारण के deteriorate हो रही है मतलब वापस कमजोरी आ रही है और बाकी test उसके normal आ रहे हैं तो उन लोगों को हाई सम्भावना है कि शायद fungus infection किसी भी तरह का fungus में black से मतलब नहीं है common जो fungus होते है mucaric है जो बहुत common नहीं है जो common infections है वो candida और aspergillosis है वो भी fungal infections इस तरह की conditions में जादा होते है fortunate बात क्या है कि candida से या aspergillosis से sudden death नहीं होती है या suddenly वो किसी चीज़ को बिल्कुल बेकार नहीं कर सकता है उसके लिए काफी दवाया अफ लेवल है जो market में पहले से अवलेवल है mucar के लिए जो common दवा काम में आ रही है जिसे हम emphotresin B कहते हैं वो भी काफी मात्रा में अवलेवल रहती है लेकिन अभी जैसे मैंने बता है कि जो requirement है वो suddenly बहुत जादा बढ़ गई है दूसरी चीज़ समझें कि emphotresin B हम जो fungal infections में काम लेते हैं उसकी जो dose requirement थी मतलब वो बहुत कम थी अब उसके जगए dose 3 से 5 गुना हो गई है तो उसकी वज़े से भी कमी आ गई है दूसरा जो व्यक्ति जादा तर बीमार चले आ रहे हैं उनको नंबर जादा हो गया है उसके लिए जादा चीए है और fungal infection, bacterial infection की तरह नहीं है कि एक दिन दो दिन में एकदम से response दिखा दे हैं पूरे ठीक हो जाए है fungal infections में इलाज महिने, दो महिने, तीन महिने तक भी चलता है तो जो दवा की मात्रा है वो मार्केट में उपलब्द कम हो गई है इसलिए जबस्ति दवा काम में नहीं लिया दे लेकिन जरूत होने पर दवा काम में लेना जरूरी है तो समझने की चीज क्या है, किसको होगा तो सबसे अच्छा काम हमें क्या करना है कि बिना जरूरत के इस्चिरोड नहीं लेना है अगर हमें diabetes है, तो definitely control रखना है, सतर्क रहना है अगर हमें diabetes नहीं थी, कोरोना हमें लबे टाइम चला है तो भी हम regular sugar की जाच करते रहें अगर किसी भी कारण से हमें तकलीफ हो रही है जो बीमारी ठीफ होने के बाद हो रही है तो हमें कोई दूसरा infection हो गया है उस चीज की जाच कराने चाहिए और अगर आपको जो तकलीफ हैं मैंने बताई कि आपको सूजन आ रही है नाक के पास सूजन आ रही है यहां पर सूजन आ रही है आँख में सूजन आ रही है गले में सूजन आ रही है या सांस में दिक्कत आ रही है या बलेक हिस्सा दिख रहा है दांत हिलने लगा है या उपर का जो तालू है उसमें ब्लेक हिस्सा दिखने लगा है क्योंकि जैसे में आता है जाएगा आएगा तो उपर के तालू पर ये चिपक जाता है बाकी जो चीज है वो लगता है चलती रहती है तो वहां से एक तरह से ये वाश आउट होता रहता है जहां यह वाशा उट नहीं हो पाता है वहीं पर infection बढ़ने लगता है तो black ning आपको दिखने लगेगी दांतों में कचरा फस दाता है वहाँ पर देखने लगेगी तो जब कभी भी ऐसा हो तो आप चिकल सब को तुरंद दिखाए अब समझने की चीज क्या है तो क्या करना है तो सबसे important चीज है कि जब कभी भी infection होता है अगर कोई infection दवा से immediately ठीक हो सकता है तो हम दवाओं को उपियो करते है अगर हमें ऐसा लगता है कि दवा से immediate response नहीं आ रहा है या नहीं आने वाला infection है तो जितने इससे में infection हुआ है उसको जल्दी से जल्दी clean किया जाए उसको साफ किया जाए उसको वाँ से हटाया जाए इसे हम medical भशा में debridement करते हैं या excess load है उस load को खतम करना है उससे फायदा क्या होता है कि एक तो जो वहाँ पर negative या dead tissue है उसमें जो infection लगाता और बढ़ता चला जा रहा था वो control आपका है दूसरा जहां पर infection हो रहा है उसी में कुछ area active होते है जहां पर ये infection बहुत जल्दी जल्दी बढ़ता है तो जब हम उस dead area को हटा देते हैं तो हमें वो active area दिखने लगता है जहां पर हम दवा को उप्योग जादा अच्छे से कर सकते हैं सफाई कर सकते हैं और मैंने बताया है कि गैंग्रीन हो रहा है इस्चीमिया हो रहा है blood supply वहां की बंद हो रही है compromise हो रही है तो हमें ये भी देखना पड़ेगा कि blood supply का जो नुकसान है वो और बड़े अरिया में ना बढ़ जाए क्योंकि कई बार हम छोटी चीज को निकाल सकते हैं बट पूरी बड़ी चीज को निकाल नहीं सकते हैं तो जितनी जल्दी हम debride करके जो clean area है वहां तक पहुंचे वे infection की सम्मावना को मानते हैं थोटे से बड़े अरिया को साफ ना कर दें इसको रोकने में दिक्कत आती है तो fungal infections के बारे में बचाओ जरूरी चीज है सफाई जरूरी चीज है जरूत होने पर immediately treatment लेने से हम black fungus से होने वाले major नुकसान से बच सकते हैं जब कभी भी तकलीफ हो आख और नाख के बाद क्या होता है कि इसको हम बात करें medical भाशा में तो इसको हम बोलते है rhino orbital cerebral syndrome सबसे पहले ये नाख में आएगा फिर वहाँ से आख यानी और्बिट में जाएगा और फिर वहाँ से ये दिमाग में जाएगा तो ये rhino मतलब nose orbital मतलब आख के जो हम आख है इसको आख में शरी में रखने की एक जगह होती है जो तीनों तरफ से पीछे की तरफ अगर हम बात करें तो एक हड़ी का खाचा होता है जिसमें की आख होती है बाहर से ये खुला होता है तो नाख से जो sinus की बात करें जो commonly sinus हम बात करें नाख में maxillary sinus है, ethmoid sinus है तो ethmoid sinus में अगर हम बात करें तो वो यहां होता है maxillary यहां होता है नाख से ethmoid sinus में जाएगा तो वो आख में आ सकता है या दिमाग में आ सकता है नाख से maxillary sinus में गया यहां से आख में जा सकता है जब आँख में चला गया तो आँख के नीचे वाली इससे के हड़ी यह है उपाली इससे के हड़ी यह है यहां से यह ब्रेन में जा सकता है तो आँख से सीधा ब्रेन जा सकता है नाख से ब्रेन में जा सकता है तो यह हमें ध्यान रखना है जब कभी भी brain में पहुंच जाता है तो हम brain के tissue को काट कर फेक पाएं ऐसा नहीं हो पाता है दूसरा जब ये brain में पहुंच जाता है तो blood circulation के through body के कई सारी और जगवरी ये पहुंच जाता है तो blood circulation से कहीं और पहुंचे उसके पहले अगर हम इलाज शुरू कर दें तो हम बच पाते हैं जब कभी भी ये नाख से आँख में चला जाता है और बहुत जल्दी treatment हो गया है तो हम आँख को बचा सकते हैं और आप को बचाना चाईए लेकिन पीमारी ज्यादा बढ़े चुकी है और आप को बचाने के चकर में जान जा सकती है तो आउख निकालना भीपर सकता है आँख में जो नज़र का नुक्सान होता है उसमें दो कारण अलग होते हैं एक ही आँख में डारेक्ट इन्वेट कर जाए और दूसरा यह है कि आँख की जो खून की सप्लाई है सेंटरल लेटेन अर्टरी उसको बंद कर देता है जब खून की सप्लाई बंद हो जाएगी तो आँख से दिखना बंद हो जाएगा दिखने में बाहर से आँख जैसी दिखेगी लेकिन अंदर से काम करने लाइक नहीं होगी और पेशेंट सड़नली बोलता है कि मुझे दिखना बंद हो गया है ये मतलब वेसे अच्छी बात नहीं है लेकिन कुछ लोगों को नजर का नुकसान होने की वज़े से ये एक लाइम लाइट में आ गया है और इसके वेसे फाइदा ये हुआ है कि बलेक फंगस के लिए लोग सतर्क हो गई हैं सरकारें सतर्क हो गई हैं अस्पिताल सतर्क हो गई हैं पेशेंट सतर्क हो गई हैं और इसके वेसे उनका इलाज जल्दी शुरू हो पा रहा है इसलिए आने वाले मरीजों में बलेक फंगस होने के बाद भी हम उनको अंदा होने से रोक पाएंगे तो कुछ नुक्सान होने से ज़्यादा प्रशन होंगा है यह एक बहुत अच्छी बात हुई है यह चुछा है सफेद फंगस क्या है, बिलेक फंगस क्या है, बेला फंगस क्या है। दोगो जब कभी भी fungus से infection होता है मैंने बताया है कि यह opportunistic infection है तो बहुत जल्दी नहीं होते हैं और बहुत जल्दी treatment भी नहीं चाहते हैं क्योंकि तकलीफ कम करते हैं इनमें हम बात करें जो सफेथ fungus है जो commonly होता रहा है और काफी लोगों में अभी भी है उसका corona से diet संब्द नहीं है लेकिन वो संब्द जरूर है कि जब कभी भी immunity कमजूर होगी body उससे नहीं लड़ पाएगी तो सफेथ fungus commonly आगएगा हम बात करें मुह में, गले में या नाक में सफेथ fungus जो commonly होता था वो उन लोगों को होता था जो कुछ दवाईयां जिने हम अस्थमा के लिए काम में लेते हैं वो मुह से या नाक से लेते थे पफ जिहने हम बोलते हैं और वो दवा जब वहां जबी रहती हैं काफी दियल तक उसमें इस्टियोड भी होते हैं नोन स्ट्रोलल दवाएं भी होती हैं या जो लोग गले को लगाता साफ नहीं करते हैं उन लोगों में धीरे धीरे ये इन्फेक्शन हो जाता था जिन लोगों कोई भी लंबी बीमारी होती थी और घर पे रहते थे कुला नहीं कर पाते थे, मंजन नहीं कर पाते थे, गले की सफ़ाई नहीं कर पाते थे उनको भी ये fungus infection Candida वाला हुआ करता था जिसको हम oral thrush बोलते हैं तो जो कुछ भी infection हो रहा है, उससे जो शरीर में नुकसान हो रहा है और जो हमें दिखा रहा है, उसके सहसा हम कलर से बोलते हैं Black fungus मैंने बताया है कि खून की सप्लाई बंद हो गई, इसलिए वहाँ पर dead tissue होगा, वो black हो जाएगा जहां पर Candida infection हो रहा है, वो वहाँ पर Candida की membrane मनती जाती है जब कभी किसी infection के साथ पस बनने लग जाएगा, तो वो पीलापन दिखाए देगा, तो पीलापन दिखाए देगा तो हमें उसको yellow fungus देंगे बड़ फंगस में खूब सारी प्रजातियां होती है, खूब सारे उनके variety होती है, जैसे bacteria में अपन कॉमनली जानते हैं कि यह अललोग नाम है, ऐसे fungus के भी खूब सारे नाम है, तो जब कभी भी जिस particular fungus से या जिस किसी infection से जो presentation आता है, उसके साथ से उनको नाम दिया है, जि इसलिए जो फंगस के प्राब्लम है, यह मैंनलों नाम दियाप्टिक या इस तरह का वादी पेशन्ट होते हैं, जैसे बीपी की प्राब्लम से ब्लेक फंगस या कोई भी तरह का फंगस आएगा ऐसा नहीं होता है, क्योंकि जिनको ब्लड प्रिशर जादा होता है, उनको मो आती हैं, कुछ दौएँ होती हैं जिसे हम कैंसर में काम में लेती हैं, उनको का बचाने के लिए, या शरीर में जब कभी ऐसा होता है कि बोड़ी की खुद के टिश्यो के खिलाब बोड़ी की इम्मुटी उसके अगेंस में काम करने लगती है, जिसमें औटो इम्म्यून ड कि बोडी के टिश्यू को ऐसा म annra कि ये बहारी वस्तु है और उसके खिलाफ इम्युन response यानि कि उसे लड़ने लगता है और उससे लड़ने से उसके शरी को नुकसान होता है क्योंकि जब जब antibody reaction आती है किसी antism के खिलाव तो वो शरीर को नुकसान करती है अगर ये बीमारी के खिलाव आती है तो ये शरीर को फायदा करती है तो जब खुट की body के against काम करने लगती है तो इसको हम autoimmune disorder बोलते हैं तो इन कैसेज में हम immunity को कम करने के लिए limited रूप में कम करने के लिए कुछ दवाएं काम में देते हैं या जैसे किसी को kidney transplant हुआ है तो उसको हम दवाएं देते हैं जिससे कि body उस tissue को जो बाहर से हमने शरीर में लिया है उसको reject ना कर दे ऐसे ही और भी तरह के organ transplantations होते हैं इसमें हम उसको थोड़ा सा response को कमजो रखते हैं ऐसे जितने भी मरीज होते हैं आपने पहले भी देखा हुआ जिनको किल्मी transplant करते हैं उनको हम बोलते हैं जब भी आप पब्लिक में जाएं तो मास्क लगा के जाएं क्योंकि हमें मालुमें कि सबसे common infection जो environment से आएगा वो मुह से नाक से आएगा इसलिए mask protection बहुत जरूरी है सेम चीज कोरोना में है कि environment से आने वाले infection को रोगने के लिए हम मास्क पहने और मास्क में पहनने में जो चीज समझे की है यह कोरोना को बताना नहीं कि देखो मेरे पास यह कोई चीज है और यह mask है ऐसा नहीं है उस में से कितनी चीज छनकर अंदर जा पा रही है उसको वो रोक पा रहा है या नहीं रोक पा रहा है वो mask है काफी लोग आपने दिखा हुआ साली का पलू आगे कर लेते हैं रुमा लागे रख लेते हैं हाथ से ऐसे पकड़ लेते हैं वो mask का काम नहीं कर रहा है mask का काम यह कि आने से वाल जो environment की हवा है या जो भी चीज आके इस पर टकरा रही है वो इसके through अंदर नहीं जा पा रही है major रूप में बिलकुल zero होगा तो आदमी सांस यह नहीं ले पाएगा लेकिन जो particle size है अगर वो बहुत कम रही है 3 micron, 1 micron, 5 micron, 50 micron ऐसे अलग size के mask आते हैं तो जो हम मोटे रूप में कपड़े का mask मैंते हैं उसकी जो बात करें च्छन कर जाने वाली बात हैं अंदर वो इतने बड़े particles भी उसमें अंदर जा सकते हैं तो fungus बेक्टेरिया से थोड़ा बड़ा particle होता है तो एक कपड़े के mask से भी थोड़ा रूप सकता है लेकिन bacteria या virus उससे नहीं रूपता है इसलिए भी आपने सुना होगा कि सरकार कह रहे हैं कि सभी लोग दो मास्क मेंने उसका परफज क्या है कि एक मास्क आपने पेना तो मोटे रूप में छण गया और इमीडियेटली उसकी जो speed थी अंदर जाने की कम होगी फिर दूसरा मास्क के पीछे है तो बड़े particle होने के बाद भी अंदर जाने की समभा होना थोड़ी कम हो जाएगी काफी लोग दो मास्क पहन रहें लेकिन नुकसान क्या हो रहा है कि एक मास्क गीला हो चुका है गीला क्या हुआ मास्क पर्मेबिलिटी को या इस चीज को जो चनकर अंदर जाने वाली इसको बढ़ा देता है तो मास्क आपका सूखा रहे, साफ रहे, जरूद पढ़ने पर उसको चेंज करते रहे, आइडियली मास्क एक बार यूज करके फैंकने वाले हैं या थे, लेकिन अभी situation बदल गई है, मास्क की availability बहुत बड़ी problem थी, अभी थोड़ी से कम हुई है, तो हर मास्क को डेली फैंक पाएं, ऐसा संभव नहीं है, लेकिन अगर मास्क गीला हो गया है, या मास्क किसी गंदी चीज के contact में आज चुका है, तो फिर उसको पहनना खत्रा है, वो नहीं करना चाहिए। करना चाहिए।